प्यारे बच्चों, आप लोग जल्दी से फटाफट आ जाइए और इसमें हम लोग केमिस्ट्री के वैसे क्वेश्चन देखेंगे जो आपके एग्जाम के लिए बहुत ही ज़्यादा उपयोगी है, बहुत ही ज़्यादा आप लोगों के एग्जाम के लिए वायरल क्वेश्चन है। हम लोग केमिस्ट्री के बहुत ही वायरल क्वेश्चन देखेंगे, बहुत ही सटीक कहेंगे कि एकदम चुना हुआ क्वेश्चन आप लोगों के लिए लेकर आए हैं और इसको आप लोग कर लेते हैं तो कहीं से भी आप लोगों को एक नंबरिया में दिक्कत नहीं होगा। आप लोग ऑब्जेक्टिव का, ठीक है ना, ऑब्जेक्टिव का आप लोग यहाँ से एक अच्छे प्रिपरेशन कर सकते हैं और आप लोग के लिए बहुत ही जल्द हम सब्जेक्टिव क्वेश्चन भी लेकर आने वाले हैं। लेकिन आप लोगों को सबसे पहले क्या करना है कि आप लोग नए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिए, लाइक कर दीजिए और अपने दोस्तों को शेयर कर दीजिए। और यहाँ से हम लोग अपने केमिस्ट्री के सबसे मोस्ट इंपॉर्टेंट Objective Question को डिस्कस करेंगे। और ये Objective Question ऐसे हैं जिसके आने के चांस आप लोग के एग्जाम में बहुत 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 ज़्यादा है, तो आप लोगों को कैसे हूँ कंप्लीट कर लेना है, समझ गए ना। और आप लोग को बाबू हम समझा भी देते हैं कि हाँ कैसे क्या करना है, तो आप लोग फटाफट वीडियो क्वालिटी साउंड के बारे में सब कुछ बढ़िया है, ये सब हम लोग स्टार्ट करते हैं और आप लोग फटाफट आंसर दीजिएगा बाबू, ठीक है ना। कोई भी स्टूडेंट रुकेगा नहीं, फटाफट आंसर देगा कमेंट बॉक्स में। कोई भी स्टूडेंट समझिए कि केमिस्ट्री से डरेगा नहीं, वह एक एक क्वेश्चन को कंप्लीट करेगा। और आप लोग केमिस्ट्री का एक अलग हम प्लेलिस्ट बना देंगे, वहां से आप लोग जाके ऑब्जेक्टिव का आप लोग अलग प्रिपरेशन कर सकते हैं, समझ गए ना। तो चलिए बाबू स्टार्ट करते हैं क्वेश्चन नंबर वन से। और वन क्वेश्चन आप लोगों के स्क्रीन पर है, आप लोग बताएंगे बाबू कि आइसक्रीम के निर्माण में जिलेटिन का उपयोग किया जाता है क्यों। आप लोग बताइए, आइसक्रीम के निर्माण में जिलेटिन का उपयोग करते हैं, ठीक है ना, काहे करते हैं बताइए। स्वाद अच्छा हो जाएगा या कणों को बांधे रहेगा, या जिलेटिन बर्फ के कणों का स्कंदन से रक्षण करेगा, या आप लोग का मूल्य घटाने के लिए। हम लोग क्यों मुला क्यों मिलाते हैं आप लोगों से पूछा गया है। तो पहला क्वेश्चन का जो राइट आंसर होगा वह प्यारे भाई वह हम लोग का ऑप्शन नंबर सी होगा। जिलेटिन देखिए बर्फ के कणों का स्कंदन से रक्षण करता है, इसी वजह से मिलाते हैं। तो पहला का राइट आंसर हम लोग को सी हो जाएगा और सी को हम लोग लॉक करेंगे और आप लोग फटाफट बाबू आंसर देंगे, ठीक है ना। एक एक क्वेश्चन आपके एग्जाम के लिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। आगे चलते हैं, ये आप लोग के इंग्लिश मीडियम वालों के लिए है, ठीक है ना, कि जिलेटिन को जो करता है बाबू, देखिए जिलेटिन क्या करता है, protect ice particles from coagulation से, ठीक है ना। तो हम लोगों का ऑप्शन नंबर इसमें सी हो जाएगा, आप लोग याद रखिएगा, ठीक है ना। हम लोग आगे चलते हैं प्यारे भाइयों क्वेश्चन नंबर दो की तरफ और बताइएगा, ठीक है ना। क्वेश्चन नंबर दो आप लोगों की स्क्रीन पर है और बहुत ही ज़्यादा वायरल सवाल है, इसको आप लोग याद रखिएगा।
आप लोग के एग्जाम में पेप्टीकरण का परिभाषा भी पूछता है, ठीक है ना। तो पेप्टीकरण हो गया, अपोहन हो गया, तो आप लोग इसका बाबू परिभाषा याद रखिएगा, एग्जाम में इसका परिभाषा खूब पूछता है आप लोगों से कि उस प्रक्रम को क्या कहते हैं जिसमें किसी अशुद्ध कोलाइडी विलयन में उपस्थित विलय पदार्थों के अणु और आयन पार्चमेंट झिल्ली से, ठीक है ना, होकर बाहर निकल जाते हैं, परंतु कोलाइडीकरण नहीं। देखिए कहने का मतलब है ना कि अर्धपारगम झिल्ली, ठीक है ना, इसको आप लोग अर्धपारगम झिल्ली कर लीजिएगा कि अर्धपारगम झिल्ली से होकर निकल जाते हैं परंतु कोलाइडीकरण नहीं। तो यह कौन सी प्रक्रिया है, वह कौन सा प्रक्रम है, तो याद रखिएगा बाबू ये हम लोग का अपोहन प्रक्रम है। ऑप्शन नंबर हमनी के डी राइट आंसर हो जाएगा। ये जो प्रक्रिया है, ये जो प्रकरण है, यह प्रक्रिया का नाम है अपोहन, अपोहन विधि इसको कहते हैं। तो ऑप्शन नंबर डी को हम लोग लॉक करेंगे और आगे बढ़ेंगे, ठीक है ना। तो दो का राइट आंसर डी हो जाएगा। और आप लोगों से रिक्वेस्ट है कि आप लोग आंसर देते रहिए और वीडियो को शेयर करते रहिए। आगे चलते हैं बाबू, क्वेश्चन नंबर तीन आप लोगों की स्क्रीन पर है, बताइएगा कि कोलाइडी विलयनों के अस्थायित्व के लिए आंसर मतलब उत्तरदायी है, क्या उत्तरदायी है बताइए बाबू लोग। आप लोग बताना है कि कोलाइडी विलयन के अस्थायित्व, देख रहे हैं ना, अस्थायित्व के लिए क्या उत्तरदायी है, आप लोग बताना जल्दी से। तिसारका का राइट आंसर आप लोग जल्दी से कमेंट बॉक्स में देंगे कि उसके लिए क्या उत्तरदायी है बाबू। तिसारका का राइट आंसर आप लोग जल्दी बताना है। तो उसके लिए देखिए क्या उत्तरदायी है, बड़ी साइज नहीं होना चाहिए, अधिशोषण की प्रबल प्रकृति नहीं होनी चाहिए। तो हम लोग का इसमें राइट आंसर बाबू ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा, टिंडल प्रभाव, ठीक है ना, क्योंकि कोलाइडी विलयनों के स्थायित्व के लिए उत्तरदायी है। क्या उत्तरदायी है बाबू? नहीं नहीं, उसमें ब्राउनियन गति होना चाहिए, नहीं नहीं, उसमें ब्राउनियन गति, कोलाइडी कणों का वैद्युत आवेश और उनकी ब्राउनियन गति होनी चाहिए, तब हम लोग का जाकर अस्थायित्व होगा। तो ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा, ठीक है ना। अस्थायित्व का बात करेगा ना बाबू, अस्थायित्व का, तो कोलाइडी कणों पर वैद्युत आवेश आना चाहिए और उनकी ब्राउनियन गति होनी चाहिए, तब जाके अस्थायित्व प्राप्त होगा। तो तीन का राइट आंसर बाबू डी हो जाएगा। आगे चलते हैं और ये आप लोगों का क्वेश्चन नंबर चार, और आप लोग बताएंगे कि क्वेश्चन नंबर चार का राइट आंसर क्या होगा। और ये सवाल आपके एग्जाम के लिए बाबू एकदम वी वी आई है, आप लोग एक के आप लोग वी वी आई करके आप लोग इसको नोट कर सकते हैं जल्दी से कि बादल, कुहरा, कुहासा, द्रव गैस, कोलाइडी एरोसेल है, तो धूम किस प्रकार का कोलाइडी कण है। धूम कहने का मतलब है बाबू स्मोक, ठीक है ना, स्मोक हमनी के किस प्रकार का कोलाइडी, ठीक है ना, तंत्र है बताना है। तो देखिए धूम जो यानी जो स्मोक होता है बाबू लोग ना, स्मोक हमनी के याद रखिएगा कि जो फूक मारते हो का में होता है, गैस में होता है, मतलब गैस में जाता है, तो गैस होता है तो ठोस से हमनी के गैस हो जाएगा। याद कैसे रखना है, मान लीजिए कोनो से धुआं निकलता है, क्या निकलता है, धुआं निकलता है, तो कोनो के दिख के देखे हैं बीड़ी पीते हुए चाहे लकड़ी जलते हुए, तो याद रखिएगा कि जब कोनो ठोस जलता है तो धुआं निकलेगा, और धुआं क्या में जाता है, गैस में। यानी ठोस जलेगा तो कहाँ जाएगा उसका धुआं, गैस में, मतलब ठोस से गैस, ठोस से गैस। तो याद रखिएगा स्मोक एंड धुआं, धुआं कहाँ से निकलेगा, ठोस को जलाएंगे तो, और ठोस ले निकलेगा तो कहाँ जाएगा, गैस में। तो ऑप्शन नंबर ए को हम लोग लॉक करेंगे, जो स्मोक होता है वो ठोस गैस होता है। आगे चलते हैं प्यारे भाइयों, क्वेश्चन नंबर पाँच, द्रव विरोधी कोलाइडी कण क्या कहलाते हैं बताइए। द्रव विरोधी, ठीक है ना, फाइव नंबर बताना है बाबू कि द्रव विरोधी कोलाइडी क्या कहलाते हैं। तो द्रव विरोधी जो कोलाइडी कण कहलाते हैं बाबू वह अनुत्क्रमणीय कोलाइड कहलाते हैं। तो फाइव का राइट आंसर बी हो जाएगा। और आप लोग फटाफट आंसर देते रहेंगे, ठीक है ना, फटाफट बाबू आप लोग को आंसर देना है आज, ठीक है ना, क्योंकि आज आप लोग के लिए बहुत ही ज़्यादा मोस्ट इंपॉर्टेंट सवाल लेकर आए हैं। तो फाइव का राइट आंसर बाबू बी हो जाएगा, अनुत्क्रमणीय कोलाइड हो जाएगा। फाइव का हम लोग बी कर देंगे और आगे निकल जाएंगे। आगे चलते हैं सिक्स नंबर, दूध क्या है? दूध बता चुके हैं कि दूध एक पायस है, ठीक है ना। दूध क्या है बाबू? दूध हमनी के एगो पायस है। आप लोगों को कई बार हम बताए हैं कि दूध हमनी के क्या है बाबू, पायस है। ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। तो सिक्स का राइट आंसर क्या हो जाएगा, हमनी के बी हो जाएगा। दूध हमनी के क्या हो जाएगा, पायस हो जाएगा। आगे चलते हैं प्यारे भाई सात नंबर, किसी अभिक्रिया में उत्प्रेरक, ठीक है ना, बताइएगा जल्दी से जल्दी से, किसी अभिक्रिया में उत्प्रेरक क्या, देखिए उत्प्रेरक क्या करेगा ना, देखिए उत्प्रेरक का क्या है, मान लीजिए कोनो आग जल रहा है, ध्यान समझिएगा, कोनो आग जल रहा है नॉर्मली, उत्प्रेरक उसको बोलते हैं ना कि जो भड़का देगा, ठीक है ना, मतलब जल रहा था धीरे धीरे, आप घी डाल दीजिएगा पूरा आग एकदम फैल जाएगा, ठीक है ना। आप उसमें पेट्रोल डाल दीजिए तो आग पूरा एकदम बढ़ जाएगा, ठीक है ना। तो जो जिस पदार्थ को आप लोग डाले जिसके डालने से वह आग की तीव्रता बढ़ गई, आग की लपटें बढ़ गई, तो जो पदार्थ डाले हैं उस पदार्थ को बोलते हैं उत्प्रेरक। जैसे आप लोग दाल दाल पीते हैं, चावल दाल खाते हैं ना, दाल लेते हैं, तो दाल में आप लोग ऊपर से क्या डालते हैं, घी, ठीक है ना, ताकि स्वाद बढ़िया आ जाए, हम लोगों को दाल अच्छा लगे। तो तो ऊपर से क्या डाले हैं, थोड़ा सा, थोड़ा सा डालना है, क्या डाले हैं, घी डाले हैं, तो घी उत्प्रेरक हो जाएगा। आग लहक रहा है, ओकरा में जाके आप लोग आधा लीटर पेट्रोल डाल दीजिए, पूरा आग फैल जाएगा, तो पेट्रोल क्या हो जाएगा, उत्प्रेरक हो जाएगा। मतलब वैसा पदार्थ जो किसी अभिक्रिया के दर को बढ़ा देता है तो उसको बोलते हैं उत्प्रेरक। मतलब पहले हम स्लो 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 चल रहे थे, अब अचानक हमें क्या आ गया, ठीक है ना, अचानक मान लीजिए कि हम एक गिलास जूस मार लिए और हमारे अंदर एनर्जी आ गया, ऐसा एनर्जी आ गया कि हम पूरा भागने लगे, तो वह जूस का, का वह जूस क्या हो गया, उत्प्रेरक हो गया, ठीक है ना, वह जूस का हो गया, उत्प्रेरक हो गया। तो उसी प्रकार से किसी अभिक्रिया के उत्प्रेरक क्या होता है, वेग को बदल देता है, बिल्कुल सही बोला है। संकीर्ण ऊर्जा को घटा देता है, बिल्कुल सही बोला है। अभिक्रिया को अंत में रासायनिक दृष्टिकोण में अपवर्तित करता है, बिल्कुल सही बोला है। तो हमनी के ऑप्शन नंबर बाबू डी हो जाएगा, सब सही बोला है तो ऑप्शन नंबर हमनी के डी हो जाएगा। किसी अभिक्रिया का जो उत्प्रेरक होता है ना, मेन रूप से दो को याद रखिएगा कि किसी अभिक्रिया का जो उत्प्रेरक होता है ना, उसके वेग को बढ़ा देगा और संक्रियण ऊर्जा को घटा देगा, ठीक है ना, संक्रियण ऊर्जा को घटा देगा। दो को मेन रूप से याद रखिएगा, यही एग्जाम में बार बार से आप लोगों से पूछता है। आगे चलते हैं प्यारे बच्चों, क्वेश्चन नंबर आठ, सॉरी सात इंग्लिश में है तो ऑल ऑफ these हो जाएगा सब, ठीक है ना। आगे चलते हैं, किस प्रकार की धातुएं प्रभावी उत्प्रेरक बनाती है बताइए। क्वेश्चन नंबर आठ आप लोगों के स्क्रीन पर है प्यारे बाबू, बताएंगे कि किस प्रकार की धातुएं प्रभावी उत्प्रेरक बनाती हैं। क्षार धातुएं, संक्रमण धातुएं, क्षार मृदीय धातु, रेडियो सक्रिय धातु। तो आप लोगों को याद रखना होगा कि जो धातुएं प्रभावी उत्प्रेरक बनाती हैं वह हमेशा संक्रमण होती हैं, ठीक है ना, वह हमेशा क्या होती है, संक्रमण धातुएं होती हैं। तो एट का राइट आंसर बाबू बी हो जाएगा और इसमें आप लोगों को संक्रमण धातु ही आंसर लगाना है, क्योंकि देखिए जो प्रभावी उत्प्रेरक बनाएगा वह संक्रमण धातु ही बनाएगा। तो आठ का राइट आंसर प्यारे बच्चों बी हो जाएगा। चलिए नाइन नंबर में बताना है आप लोगों को कि तापक्रम के बदलाव के प्रति संवेदनशील उत्प्रेरक है। तापक्रम के बदलाव के प्रति संवेदनशील उत्प्रेरक क्या है? हम लोग को ऑप्शन ए है, बी है, सी है, डी है। तो नाइन का आप लोगों को आंसर बताना है, जल्दी से बताइएगा कि तापक्रम के, ठीक है ना, जल्दी से आंसर दीजिए, तापक्रम के बदलाव के प्रति संवेदनशील उत्प्रेरक क्या है, जल्दी से बताइएगा बाबू। तो आप लोग याद रखिए संवेदनशील जो उत्प्रेरक है, ठीक है ना, तापक्रम के बदलाव में, तो वह हम लोग का ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा, जाइमेज, ठीक है ना। निकेल मत मारिएगा, बहुत सारे लोग निको, निकेल मारेंगे बट निकेल गलती है, हमनी के जाइमेज होता है, ठीक है ना, क्या होता है, जाइमेज होता है। क्वेश्चन नंबर दस, प्राकृतिक रबड़ किसका बहुलक है? आप लोग को एकदम अब याद हो गया होगा, अब आप लोग को मुंह से आ रहा होगा कि सर रबड़, रबड़ तो कितना बार करा दिए हैं, प्राकृतिक रबड़ हमने के आइसोप्रीन का है, तो ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा। पढ़ा चुके हैं ना, प्राकृतिक रबड़ किसका है, आइसोप्रीन का है, तो ऑप्शन नंबर हमने के डी हो जाएगा। आगे चलते हैं क्वेश्चन नंबर ग्यारह, नायलॉन सिक्स सिक्स। तो नायलॉन सिक्स सिक्स में बाबू बताना है, तो नायलॉन सिक्स सिक्स में क्या होता है बाबू, तो नायलॉन सिक्स सिक्स में बरियार होता है। देखिए नायलॉन सिक्स का जो रस्सी होता है बाबू ना, वो बहुत बरियार होता है, बहुत बरियार, ठीक है ना, आप उसको तोड़ नहीं सकते हैं। मान लीजिए।
आप लोग कभी देखे होंगे जो पहाड़ पे चढ़ता है, मतलब चट्टानों पे चढ़ता है तो उसके हाथ में रस्सी होता है। आप लोग देखे हैं ना कि जो मान लीजिए कि जो पहाड़ यात्री होता है, जो पहाड़ पे चढ़ता है, ठीक है ना, उतरता है, तो आप लोग उसके हाथ में रस्सी देखे होंगे। वह रोस, वह रस्सी ही नॉर्मल भैंस या गाय बांधने वाला नहीं रहता है, वह रस्सी आप लोग के नायलॉन का बना होता है जो कि बहुत ज़्यादा स्ट्रांग रहता है, ठीक है ना, बहुत ज़्यादा क्या रहता है, स्ट्रांग रहता है। तो वह देखिए स्ट्रांग काहे है, क्योंकि ओकर रेशा के बीच में बरियार बल लगा है तभी ना स्ट्रांग है, ऐसे थोड़े स्ट्रांग है। वह रस्सी बरियार है, इसका मतलब कि उसमें जो बल है वह बरियार लग, लग रहा है। तो बरियार बल कौन होगा, हई वांडरवाल तो सबसे कमजोर होता है, ये तो आवेश में लगता है नहीं हो जाएगा, तो हमनी के ऑप्शन नंबर बाबू बी हो जाएगा, ठीक है ना, ऑप्शन नंबर हमनी के बी हो जाएगा, हाइड्रोजन। आगे बढ़े ना, आप लोग आंसर देते रहिएगा बाबू। चलिए बारह नंबर कि बंदूक की गोली न प्रवेश करने वाले कांच का निर्माण में प्रयुक्त होने वाला बहुलक क्या है। यानी बंदूक की गोली, यानी आप लोग बुलेट प्रूफ कांच सुने हैं ना, बुलेट प्रूफ कांच, तो बुलेट प्रूफ कांच में आखिर क्या मिलाया जाता है, का उसमें ऐसा मटेरियल दिया जाता है जिससे बंदूक की गोली उसको आर पार नहीं कर पाती है। तो याद रखिएगा बाबू, जो उसमें निर्माण करने वाला जो बहुलक है उसमें हम लोग लेक्सन का उपयोग करते हैं, ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। लेक्सन, देखिए लेक्सन के उपयोग करने से क्या होता है ना बाबू कि ये बंदूक की गोली को आर पार करने ही नहीं देगा, उसको रोक लेगा। और आप लोगों का ए, क्या बोलते हैं, आप लोगों का जो बुलेट प्रूफ कांच हो गया ओकरा में ही एकरा के यूज करते हैं, ठीक है ना, कि हम लोग का गोली भी आर पार नहीं जा सके। तो लेक्सन हमनी के राइट आंसर हो जाएगा। तो बारह का राइट आंसर बाबू बी हो जाएगा, समझ रहे हो ना। आगे चले ना, आगे चलते हैं क्वेश्चन नंबर तेरह। आप लोगों को बताना है प्यारे भाई कि क्वेश्चन नंबर तेरह में कि यह किसका एकलक है। तेरह का राइट आंसर आप लोग जल्दी बताएंगे कि यह किसका एकलक है, सभी लोग बोलेंगे, ठीक है ना, यह किसका एकलक है। तो याद रखिएगा, ठीक है ना, कि यह जो एकलक दिया गया है ना एकदम यह फेमस है बाबू, ठीक है ना, यह क्या है, फेमस है, ये हम लोग का टेफ्लॉन का एकलक है। तो हम लोग इसको राइट आंसर क्या करेंगे, ए मारेंगे और फटाक से आगे निकल जाएंगे। किसका एकलक है, टेफ्लॉन का। बताइए, हल्के पेय शिशु द्वारा, समझ गए ना, हल्के पेय कहने का मतलब है ना कि जो छोटे छोटे बच्चे होते हैं, जो छोटे छोटे बच्चे होते हैं वह पानी पीने के लिए कुछ बोतल का यूज करते हैं, करते हैं ना। देखिए हम लोग जो पानी पीने वाला बोतल यूज करते हैं ना वो थोड़ा कठोर रहता है, रहता है ना, लेकिन जो छोटा छोटा बच्चा पानी पीने के लिए जो बोतल यूज करता है वह अलग मटेरियल का बनता है। हम लोग के मान लीजिए अठारह बीस बरस की उम्र के जो लोग होते हैं उनको पानी पीने के लिए अलग प्रकार के मटेरियल का बोतल बनाया जाता है। और जो छोटे बच्चे होते हैं उनके हाथ नाजुक होते हैं, ठीक है ना, तो वह कभी-कभी उनके साथ खेलने लगते हैं, तो वह ज़्यादा कठोर रहेगा तो उनको चोट लगने का भी चांस रहता है। तो इसीलिए जो छोटे बच्चे रहते हैं ना तो उनके पीने के लिए जो बोतल बनता है वह बहुत ही स्पेशल मटेरियल से बनता है। तो वही बोला गया है ना कि जो स्पेशल मटेरियल बनता है तो उसमें प्रायः कौन सी चीज़ यूज होती है बताना है, ठीक है ना। उसमें कौन सी चीज़ जो होती है वह यूज होती है। चौदह का राइट आंसर आप लोग बताना है, जल्दी बताइए। चौदह का राइट आंसर आप लोग बताना है, जल्दी से बताइए। अब आप लोग समझा दिए हैं तो क्या हो जाएगा बाबू, पॉलिएस्टर नहीं होगा, ठीक है ना। पॉली यूरिया तो दूर दूर तक नहीं होगा, पॉलीएमाइड तो हमनी के नायलॉन में होता है तो उतना बरियार थोड़े बनेगा, तो ऑप्शन नंबर हमनी के बी हो जाएगा, ठीक है ना। ऑप्शन नंबर हमनी के बी हो जाएगा। पंद्रह नंबर, निम्न में से किसमें एस्टर संबंध मिलता है बताइए। निम्न में से किसमें एस्टर बंध मिलता है बताइए। पंद्रह का राइट आंसर आप लोग बताना है कि निम्न में से किस में एस्टर बंध मिलता है। तो हम लोग का बाबू टेरिलीन, ठीक है ना, टेरिलीन में बाबू हम लोग का एस्टर बंध मिलता है। तो पंद्रह का राइट आंसर हमनी के सी हो जाएगा। जल्दी बोलेंगे, पंद्रह का राइट आंसर हमनी के सी होगा और आप लोग फटाक से आंसर देंगे, कोई भी स्टूडेंट रुकेगा नहीं। पंद्रह का हम लोग सी देंगे और आगे यहाँ से निकलेंगे। चलिए सोलह नंबर, निम्नलिखित में से कौन संघनन बहुलक है बताइए। सोलह नंबर प्यारे बाबू, निम्न में से कौन संघनन बहुलक है। सोलह का राइट आंसर देंगे। निम्न में से कौन संघनन बहुलक है, तो आप लोग पढ़ा चुके हैं कि डेक्रोन जो होता है वह हमनी के संघनन बहुलक है। डेक्रोन हो गया, नायलॉन हो गया, नायलॉनो आप लोग पढ़ाए हैं कि नायलॉन जो होता है हमनी का संघनन बहुलक होता है और, और आप लोग आंसर देंगे, समझ गए ना। नायलॉन भी, नायलॉन हो गया, डेक्रोन हो गया, ये सब हमनी के संघनन बहुलक है, बहुलक है। अब आप लोग को याद हो रहा होगा तो इसका डी हो जाएगा, समझ रहे हो ना। आगे चलते हैं, नायलॉन सिक्स सिक्स क्या है बताइए। तो नायलॉन सिक्स सिक्स हमनी के पॉलीएमाइड है, आप लोग पढ़ा चुके हैं। सत्रह का राइट आंसर क्या होगा, ये होगा। नायलॉन सिक्स सिक्स हमनी के क्या है, पॉलीएमाइड है बाबू, ठीक है ना। जल्दी से आप लोग आंसर देंगे। नायलॉन सिक्स सिक्स हमनी के क्या है, पॉलीएमाइड है। नायलॉन सिक्स सिक्स हमनी के पॉलीएमाइड है, संघनन बहुलक है, कैप्रोलेक्टम है, जहां बात आएगा एकरे का चर्चा होगा, ठीक है ना। आगे चलते हैं क्वेश्चन नंबर अठारह, टेफ्लॉन किसका, ठीक है ना, टेफ्लॉन बताना है, टेफ्लॉन किसका बहुलक है, अठारह का। जल्दी बताइए, अठारह का बताना है कि टेफ्लॉन किसका बहुलक है। तो याद रखिएगा टेफ्लॉन के लिए आप लोगों को एगो ट्रिक बताए थे कि ओकरा में फ्लोरो आना चाहिए, क्या आना चाहिए, फ्लोरो, ठीक है ना, फ्लोरो आना चाहिए। ऑप्शन नंबर देख रहे हैं ना, फ्लोरो, तो ऑप्शन नंबर हमारे के ए को राइट आंसर क्लिक करेंगे और आगे बढ़ेंगे, ठीक है ना। आगे चलते हैं प्यारे भाई, उन्नीस नंबर कि निम्न में से क्या टायर रस्सियों के लिए प्रयुक्त होता है, ठीक है ना। तो आप लोग बताना है बाबू कि निम्न में से क्या टायर रस्सियों के लिए प्रयुक्त होता है, बताना है। उन्नीस का राइट आंसर आप लोगों को कमेंट बॉक्स में बताना है कि क्या होगा। तो आप लोग देखिए, बोला है ना कि टायर का जो निर्माण होता है ना, टायर टायर के निर्माण में ऐसा कौन सा बहुलक लगता है। तो टायर के लिए बाबू याद रखिए बहुत फेमस है, ठीक है ना। टायर बनाने वाली जो कंपनी होती है ना, वो हमेशा वह बैकलाइट का यूज करती है। ऑप्शन नंबर हमनी के डी हो जाएगा, ठीक है ना, बैकलाइट, ठीक है ना, बैकलाइट याद रखिएगा, ठीक है ना। कि बैकलाइट जो होता है वह टायर में ज़्यादा यूज किया जाता है बनाने के लिए। आगे चलते हैं बाबू 20 नंबर कि अल्फा डी ग्लूकोसाइड एवं मिथाइल बीटा डी ग्लूकोसाइड किसके एनोमर हैं, ठीक है ना, सॉरी किसके युग्म है आप लोग बताना है 20 का, ठीक है ना, 20 का बताना है यह किसके युग्म है, तो यह एनोमर के युग्म है, ठीक है ना, किसके युग्म है बाबू, तो यह हमनी के एनोमर के युग्म है। आंसर पहले ही मुंह से निकल गया, ठीक है ना, यह याद रखना है, ठीक है ना। यह सवाल फेमस है कि अल्फा डी ग्लूकोसाइड एवं मिथाइल बीटा डी ग्लूकोसाइड जो होता है ना वह हमनी के एनोमर का युग्म होता है, बस इतना याद रखना है। चलिए 21 नंबर, एंजाइम की उपस्थिति में, क्वेश्चन नंबर 20 है बाबू कि एंजाइम की उपस्थिति में प्रोटीन का जल अपघटन करने पर क्या उत्पन्न होता है। सबसे वायरल सवाल, और ये सवाल आप लोग के एग्जाम में देखने को हंड्रेड हंड्रेड परसेंट मिलेगा कि जल अपघटन करने पर क्या मिलेगा, एमिनो अम्ल मिलेगा, ठीक है ना। ये दोबारा सवाल आ रहा है बाबू, ठीक है ना, क्या मिलेगा बाबू, हमने के एमिनो अम्ल मिलेगा, समझ गए ना। जल अपघटन करेंगे तो हमने के एमिनो अम्ल के अलावा और कुछ नहीं मिलेगा। चलिए पेप्टाइड का जल अपघटन पर क्या देता है बताइए, बाईस का, बाईस का बताएंगे कि जल अपघटन करेंगे, ठीक है ना, जल अपघटन करेंगे तो क्या मिलेगा बाईस का, ठीक है ना, पेप्टाइड गिव्स ऑन हाइड्रोलाइसिस, ठीक है ना, हाइड्रोलाइसिस करेंगे तो 22 का राइट आंसर बताना है कि पेप्टाइड का जल अप, देखिए जल अपघटन में 95% आप लोग का एमिनो अम्ल प्राप्त हो जाएगा, ठीक है ना, तो ऑप्शन नंबर हमने के ए हो जाएगा, ए को क्लिक कर देंगे, ठीक है ना, हमने के एमिनो अम्ल आंसर हो जाएगा। चलिए तेईस नंबर, निम्न में से कौन डाइसेक्राइड नहीं है, ठीक है ना, तो डाइसेक्राइड हमने के लैक्टोज नहीं है, याद रखिएगा, ठीक है ना, ये सवाल भी आप लोगों का लगभग लगता हो ही गया है। कौन हमनी के डाइसेक्राइड नहीं है, तो हमनी के लैक्टोज, ठीक है ना, हमनी के लैक्टोज बाबू डाइसेक्राइड नहीं है, तो हम लोग का जो होगा तेईस का राइट आंसर ए हो जाएगा। और आप लोग आंसर देंगे, ठीक है ना, कोई भी स्टूडेंट समझिए कमेंट बॉक्स में आप लोग बताना है कि वीडियो कैसा लग रहा है, नए हैं तो सब्सक्राइब करिएगा, और ये सब सवाल आप लोग को करना है बाबू, समझ गए ना। आगे चलते हैं, चौबीस नंबर बताना है, ठीक है ना, और यही आप लोग के लिए देखिए लिख दिए हैं, ठीक है ना, एग्जाम्पल देख रहे हैं ना कि माल्टोज हो गया, सुक्रोज हो गया एवं लैक्टोज हो गया, डाइसुक्रो अथी डाइसेक्राइड के उदाहरण है। तो आप लोगों को तीन को याद रखना है, ठीक है ना, कि माल्टोज, सुक्रोज, लैक्टोज, ये सब डाइसेक्राइड के उदाहरण है। चलिए आगे चलते हैं चौबीस नंबर में कि निम्न में से कौन सा रेशा पॉलीएमाइड का बना है। देखिए पॉलीएमाइड कितना बता रहे हैं, पॉलीएमाइड, पॉलीएमाइड जहां आएगा हमनी के नायलॉन का बात होगा, ऑप्शन नंबर सी मारेंगे, आगे निकल जाएंगे, ठीक है ना। चलिए आगे चलते हैं प्यारे भाई, पच्चीस नंबर, बैकलाइट फिनॉल के साथ बेक, बेकलाइट फिनोल से किसके साथ अभिक्रिया द्वारा प्राप्त होता है? मतलब बेकलाइट कैसे प्राप्त होता है, फिनोल के साथ क्या मिलाएंगे तो बताइए। 25 का फिनोल के साथ क्या मिलाएंगे तो प्राप्त होगा, बताएंगे जल्दी से। और सबसे ज़्यादा फेमस है बाबू, ठीक है ना, कि बेकलाइट प्राप्त करना है तो फिनोल के साथ क्या मिलाएंगे, फॉर्मेल्डिहाइड मिलाएंगे, ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा, ठीक है ना। और फिनोल के साथ मतलब OH समूह में फॉर्मेल्डिहाइड मिलाएंगे तो हमने के बेकलाइट प्राप्त हो जाएगा। अब बेकलाइट कहाँ यूज होता है, टायर में, ठीक है ना, टायर की जो रस्सियाँ बनती हैं। कैप्रोलेक्टम के प्रयोग द्वारा बनने वाला संश्लेषित रबड़ बताइए। कैप्रोलेक्टम देख रहे हैं ना, कैप्रोलेक्टम द्वारा बनने वाला बताइए। 26 का तो अब हम नहीं बताएंगे, आप ही लोग को बताना पड़ेगा क्या होगा। कैप्रोलेक्टम हो गया, पॉलीएमाइड हो गया, संश्लेषित हो गया, ये सब किसका जिक्र होता है, नायलॉन 6 का ही जिक्र करता है, तो ऑप्शन नंबर होने के सी हो जाएगा। ये सब बाबू सवाल अब आप लोगों को खुद से आने चाहिए। चलिए, कॉपर सल्फेट के घोल में यदि अधिक के आई, ठीक है ना, डालने पर उजला अवक्षेप प्राप्त होता है, तो यह उजला अवक्षेप किसका है बताइए, 27 का, ठीक है ना। 27 का राइट आंसर आप लोग बताना है, जल्दी से बताइए। 27 का राइट आंसर आप लोग बताना है कॉपर सल्फेट के, ठीक है ना। कॉपर सल्फेट के घोल में अधिक के आई डालने पर उजला अवक्षेप प्राप्त होता है, तो यह उजला अवक्षेप किसका है, तो आप लोग बताना है यह उजला अवक्षेप किसका है, हमनी के ऑप्शन नंबर ए का है या ऑप्शन नंबर हमनी के बी का है या डी का है, सी का है। तो याद रखिएगा बाबू, कॉपर का बात क्या है, कॉपर सल्फेट का, ठीक है ना, कॉपर सल्फेट तो ओकरा में आना चाहिए, तो ऑप्शन नंबर हमनी के सी को राइट आंसर क्लिक करेंगे तो 27 का राइट आंसर हमनी के सी हो जाएगा, ठीक है। चलिए, तो आज के सवाल का क्वेश्चन हम लोग का यहीं पर समाप्त होता है भाई, ठीक है ना। तो आज के वीडियो में हम लोग 27 क्वेश्चन डिस्कस किए हैं, बट डेली हम लोग 30 क्वेश्चन करते हैं, तो 3 क्वेश्चन रह गया है, तो इसको हम लोग अगले वीडियो में डिस्कस करेंगे। तो आप लोग प्लीज़, आप लोगों को यदि वीडियो अच्छा लगा होगा तो लाइक, सब्सक्राइब, शेयर, कमेंट उमेंट सब कर देना है कि कैसा आप लोगों को क्वेश्चन लगा, क्योंकि मेहनत बाबू बहुत लगता है सब क्वेश्चन बनाने के लिए, ठीक है ना। तो आप लोग वीडियो को खूब शेयर करेंगे और मन लगा के पढ़ेंगे। आप लोगों को बस यही क्वेश्चन करना है और इसी को आप लोगों को बार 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 आप लोगों को रिवाइज करना है, और आने वाले समय में आप लोगों से ऑब्जेक्टिव गलत होने का चांस ना के बराबर हो जाएगा। तो वीडियो कैसा लगा कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। हम मिलते हैं एक दूसरे वीडियो में। जय हिंद।